तुम भगवान में तो मानते हो, लेकिन भगवान की एक नहीं मानते।
दोस्तों Box Office पर चार फिल्में काफी जबरदस्त कमाई कर रही, जिसमें Akshay Kumar की फिल्म Ramsetu, Ajay Devgan की फिल्म Thank God, south की फिल्म कांतारा और मराठी फिल्म Har Har Mahadev शामिल है। और आपको बताएंगे इन चारों फिल्मों का आज का और अभी तक का टोटल Box Office Collection कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी आज Box Office पर बाजी, कौन सी इंडस्ट्री बनी Box Office इंडिया की सबसे बड़ी इंडस्ट्री और कौन सी फिल्म हिट हुई और कौन सी हो चुकी है फ्लॉप। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन मूवीज के डेली Box Office की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। वहीं ऑफिशियल Box Office Collection की अपडेट जानने के लिए हमारी वेबसाइट Collection Tag डॉट कॉम पर भी जा सकते हैं, जहां पर आपको सभी लैंग्वेज के लेटेस्ट Box Office की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं ऋषभ शेट्टी की फिल्म कांतारा के बारे में। आपको बता दें कांतारा फिल्म साउथ की इस साल की बड़ी फिल्मों में से एक थी। वहीं फिल्म का बजट था सिर्फ सोलह करोड़ रुपए, लेकिन काफी कम बड़े बजट में बनाए जाने के बावजूद इस फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से कांतारा फिल्म को लेकर काफी अच्छा वर्ड ऑफ माउथ देखने को मिला। और फिल्म ने अपने पहले ही दिन हिंदी Box Office पर रिलीज होते ही एक करोड़ सत्ताईस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। वहीं फिल्म के पहले हफ्ते के कलेक्शन में भी काफी अच्छी पकड़ देखी गई। वहीं फिल्म ने अपने पहले हफ्ते हिंदी Box Office पर काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए चौदह करोड़ सत्तासी लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म को अभी तक Box Office पर रिलीज हुए आज पंद्रह दिन से ज्यादा हो चुके हैं। और रिपोर्ट्स के मुताबिक कांतारा फिल्म अपने पंद्रहवें दिन यानी आज हिंदी Box Office पर दो करोड़ इक्यासी लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का पंद्रह दिनों का total Hindi box office collection चौंतीस करोड़ इक्यावन लाख रुपए हो जाएगा। लेकिन यह film world wide box office के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए दो सौ पंद्रह करोड़ रुपए से भी ज्यादा की ग्रोस कमाई करने में कामयाब रहेगी और यह फिल्म साउथ की केजीएफ चैप्टर टू के बाद सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म बन जाएगी। लेकिन अब बात कर लेते हैं मराठी इंडस्ट्री की पहली pan India film Har Har Mahadev के बारे में। आपको बता दें Har Har Mahadev फिल्म को लेकर भी काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला। वहीं फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म का कलेक्शन काफी अच्छा रहेगा और ऐसा ही हुआ, क्योंकि सिर्फ पंद्रह करोड़ रुपए के बजट में बनाई जाने के बावजूद Har Har Mahadev फिल्म ने अपने पहले दिन Box Office पर काफी बड़ा धमाका किया। और फिल्म ने अपने पहले ही दिन सभी लैंग्वेज में इंडियन Box Office पर दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म अपने दूसरे, तीसरे और चौथे दिन Box Office पर काफी अच्छी ग्रोथ पाएगी। लेकिन फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में थोड़ा सा ड्रॉप देखने को मिला और फिल्म ने अपने दूसरे दिन Box Office पर एक करोड़ छत्तीस लाख रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म के तीसरे दिन के कलेक्शन में और भी ज्यादा ड्रॉप देखी गई और नॉन हॉलीडे होने की वजह से इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन Box Office पर सिर्फ अस्सी लाख रुपए कमाए। वहीं फिल्म को अभी तक Box Office पर रिलीज हुए आज चार दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट के मुताबिक Har Har Mahadev फिल्म अपने चौथे दिन यानी आज Box Office पर थोड़ी सी ग्रोथ पाते हुए पंचानवे लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का चार दिनों का total Indian box office collection पांच करोड़ छत्तीस लाख रुपए के आसपास रहेगा।
लेकिन अब फिल्म का कलेक्शन दिन पर दिन कम होता जा रहा, जिस वजह से हो सकता है film life time box office पर हिट नहीं हो पाई। वहीं Har Har Mahadev फिल्म जिन जिन को पसंद आई उनके मुताबिक यह film life time box office पर ब्लॉकबस्टर भी हो सकती है। वहीं अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की तीसरी फिल्म Thank God के बारे में। आपको बता दें Thank God फिल्म में आपको अजय देवगन के साथ सिद्धार्थ मल्होत्रा और रकुल प्रीत सिंह मुख्य भूमिका में नजर आई थी। वहीं यह फिल्म एक्शन और कॉमेडी से भरपूर थी, जिस वजह से फिल्म को लेकर काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला और कॉमेडी फिल्म होने की वजह से इस फिल्म को लगभग अट्ठाईस से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया। लेकिन सत्तर करोड़ रुपए के बजट में बनाए जाने की वजह से फिल्म को लेकर कुछ खास उम्मीद नहीं रही और कॉमेडी फिल्म होने के बावजूद इस फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स से मिक्स रिव्यू मिला। वो फिल्म ने अपने पहले ही दिन Box Office पर दम तोड़ते हुए आठ करोड़ दस लाख रुपए की ओपनिंग की, जो कि अजय देवगन सिद्धार्थ मल्होत्रा की फिल्म होने के बावजूद काफी कम ओपनिंग रही। वहीं माना जा रहा था फिल्म अपने दूसरे दिन Box Office पर ग्रोथ पाएगी, लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन भी लगभग बीस से पच्चीस परसेंट की ड्रॉप आई और सिर्फ छह करोड़ रुपए कमाए। वहीं माना जा रहा है फिल्म का तीसरे दिन और चौथे दिन का कलेक्शन ठीक ठाक रहेगा, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन के कलेक्शन में भी तीस परसेंट से ज्यादा की ग्रोथ देखने को मिली। और रिपोर्ट के मुताबिक अजय देवगन की फिल्म Thank God ने अपने तीसरे ही दिन Box Office पर और भी ज्यादा ड्रॉप पाते हुए चार करोड़ पंद्रह लाख रुपए के आसपास कलेक्शन किया। वहीं अगर फिल्म के अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो Thank God फिल्म को अभी तक Box Office पर रिलीज हुआ चार दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट के मुताबिक Thank God फिल्म अपने चौथे दिन यानी आज Box Office पर और भी ज्यादा ड्रॉप पाते हुए तीन करोड़ पिचासी लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का चार दिनों का total Indian box office collection बाईस करोड़ दस लाख रुपए के आसपास रहेगा। लेकिन यह film world wide box office पर सत्ताईस करोड़ रुपए के आसपास कमाई करने में कामयाब रहेगी। वहीं फिल्म का बजट लगभग सत्तर करोड़ रुपए से ज्यादा है, जिस वजह से यह फिल्म अभी तक अपने आधे बजट को भी रिकवर नहीं कर पाएगी और उम्मीद है यह फिल्म अगले हफ्ते तक Box Office स्क्रीन से निकाल दी जाएगी, जिस वजह से हो सकता है फिल्म Box Office पर इस साल की फ्लॉप फिल्मों में शामिल हो जाए, जिस वजह से अजय देवगन का करियर खतरे में होगा, क्योंकि इससे पहले अजय देवगन की रनवे 34 भी Box Office पर काफी बड़ी बड़ी फ्लॉप फिल्म साबित हुई और काफी बुरी तरह से पिटी, जिस वजह से हो सकता है अजय देवगन की आने वाली फिल्म Box Office पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। लेकिन अब अजय देवगन को काफी अच्छी फिल्म लानी होगी, तभी अजय देवगन फिर से Box Office के सुपरस्टार बन सकते हैं। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की चौथी और आखिरी बड़ी फिल्म Ramsetu के बारे में। आपको बता दें Ramsetu फिल्म को लेकर काफी ज्यादा क्रेज देखने को मिला, क्योंकि इस फिल्म में आपको Akshay Kumar के साथ नुसरत बलूचा और जैकलिन मुख्य भूमिका में नजर आई थी। वहीं इस फिल्म का बजट था एक सौ पचास करोड़ रुपए, क्योंकि इस फिल्म में आपको काफी जबरदस्त एडवेंचर सीन दिखाई दिए और काफी अच्छी एडवेंचर कहानी होने की वजह से फिल्म को पब्लिक ने भी काफी ज्यादा पसंद किया, जिस वजह से पब्लिक और क्रिटिक्स ने इस फिल्म को 3.5 स्टार रिव्यू दिया और काफी अच्छा रिव्यू मिलने की वजह से फिल्म के कलेक्शन में काफी ज्यादा फायदा हुआ। वो फिल्म ने अपने पहले ही दिन Box Office पर काफी बड़ा धमाका करते हुए पंद्रह करोड़ पच्चीस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से Akshay Kumar की फिल्म Ramsetu अजय देवगन की फिल्म Thank God से लगभग अपने पहले ही दिन डबल कमाई करने में कामयाब रही। वहीं फिल्म का दूसरे, तीसरे और चौथे दिन का कलेक्शन भी काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन भी Box Office पर काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए ग्यारह करोड़ चालीस लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया, जिस वजह से माना जा रहा था Akshay Kumar की फिल्म अपने तीसरे दिन काफी अच्छी कमाई करेगी, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन के कलेक्शन में भी लगभग 25 से 30 परसेंट की ड्रॉप देखने को मिली और फिल्म ने अपने तीसरे दिन Box Office पर सिर्फ आठ करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का Official Collection किया। वहीं अगर फिल्म के चौथे दिन के कलेक्शन की बात करें तो फिल्म के चौथे दिन फ्राइडे होने की वजह से माना जा रहा है फिल्म की ऑक्यूपेंसी थोड़ी सी बढ़ेगी और हो सकता है कई जगहों पर शो बढ़ने की वजह से फिल्म का चौथे दिन का Box Office Collection सात करोड़ अस्सी लाख रुपए के आसपास रहे, जिस वजह से Ramsetu फिल्म अपने चार दिनों में इंडियन Box Office पर तिरालीस करोड़ बीस लाख रुपए से ज्यादा की कमाई कर लेगी। लेकिन यह film world wide box office पर काफी बड़ा धमाका करेगी और लगभग इक्यावन करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार करने में कामयाब रहेगी, जिस वजह से हो सकता है Akshay Kumar की film Ramsetu life time box office पर 150 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करते हुए अपने बजट को रिकवर करने में कामयाब रही और फिल्म Box Office पर हिट भी हो जाए। लेकिन Akshay Kumar के हेटर्स अभी से इस फिल्म को फ्लॉप कहने में लगे हुए हैं। तो दोस्तों आज के और अभी तक के टोटल कलेक्शन के मामले में तो Akshay Kumar की फिल्म Ramsetu का कलेक्शन रहेगा ज्यादा, जिस वजह से Akshay Kumar बनेंगे Box Office के सबसे बड़े सुपरस्टार और Ramsetu बनेगी Box Office इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। लेकिन अगर आपने इन चारों फिल्मों को देखा है तो आप इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आ रही है, आप इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप? अजय देवगन की फिल्म Thank God को, मराठी फिल्म Har Har Mahadev को, साउथ की फिल्म कांतारा को या फिर Akshay Kumar की फिल्म Ramsetu को? और आप इन सभी सुपरस्टार में से कौन से सुपरस्टार के सबसे बड़े फैन है? बॉलीवुड सुपरस्टार Akshay Kumar के, अजय देवगन के, साउथ सुपरस्टार ऋषभ शेट्टी के या फिर मराठी फिल्म Har Har Mahadev के? आपकी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं। पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करो और जाते जाते आपके हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दें, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन के साथ साथ नेपाल और सभी लैंग्वेज के Box Office Collection की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले।